नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को हिंदी माध्यम से जो बीपीएससी की तैयारी करते हैं, उन छात्रों के लिए यह वीडियो बना रहा हूँ। और एक वर्तमान समय में एक मिथ्या आ गई है कि हिंदी माध्यम से बीपीएससी का एग्ज़ाम देने में सफलता प्रदान नहीं होती है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि मेरा भी जो परीक्षा का जो माध्यम था, मुख्य परीक्षा का माध्यम जो था, वो Hindi medium ही था। तो इसलिए आप इस मिथ्या से दूर रहें। मुझे भी सिक्सटी फोर्थ बी में supply inspector का पद प्रदान हुआ है, जिसमें मुझे रैंक आया है सेवन सेवन फाइव। और मैं आपको इस संदर्भ में कुछ बातें बताना चाहता हूँ, जो कि आपको तैयारी में काफ़ी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। देखिए दोस्तों, आपको पता है कि बीपीएससी तीन स्टेज में एग्ज़ाम लेती है। पहला प्री, मेंस एंड इंटरव्यू। तो इंटरव्यू पहला हम स्टेज में आते हैं प्री के संदर्भ में कि प्री में आपको ज़्यादा बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप सीमित संसाधन का उपयोग कीजिए, जैसे समसामयिकी घटना चक्र जो आता है उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को लगाइए, उसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं साथ में उसका डिस्क्रिप्शन को ज़्यादा ध्यान में रखिए। आप उसको उसी को प्रैक्टिस कीजिए, बार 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 प्रैक्टिस कीजिए, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको क्वेश्चन किसी क्षेत्र से बाहर आएंगे। दूसरा आपको ध्यान देना है कि इस बीपीएससी का जो प्री का जो एग्ज़ाम है, इसमें मुख्य वेटेज होता है हिस्ट्री का, बिहार का एवं करंट अफेयर्स एंड साइंस। ये चार सेक्शन जो है बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इस चार सेक्शन पे ध्यान दीजिए। बिहार के लिए मैं ये बोलना चाहता हूँ कि बिहार का जो जो भी मटेरियल है, तो वहाँ का जो भी लोकल है, जैसे इम्तियाज़ अहमद है या फिर के बी सिनैनो का भी एक बुक आई हुई है, फिर आपका क्राउन का बुक आई है, सबसे अच्छी क्राउन की बुक है, जो कि वो सब बुक पढ़ लेने से आपको बिहार कवर हो जाता है, उससे क्वेश्चन आपको नहीं छूटेगा। क्राउन पब्लिकेशन की काफ़ी अच्छी बुक है, सिर्फ क्राउन पढ़िए, कोई भी पढ़िए तो एक बुक पढ़िए और उसे दो या तीन बार चार बार पढ़िए, जिससे कि आपका कंसेप्ट बिल्डअप हो और कॉन्फिडेंस भी आए। दूसरी बात है, अब करंट अफेयर्स के लिए करंट अफेयर्स की तैयारी अच्छे ढंग से करें, जैसे कि कोई एक भी मैगजीन, कोई एक मैगजीन पकड़िए, आप मैगजीन बार बार चेंज मत कीजिए, जिससे कि आपका अगर मैगजीन चेंज करते हैं तो क्या होता है कि कोई ना कोई रिपोर्ट छूट जाती है या फिर डाटा छूट जाता है। वो मैगजीन मैगजीन वाले क्या कहते हैं कि इस बार नहीं दिए तो अगले मंथ में उसको डाल देते हैं। तो इसलिए आप एक ही मैगजीन को लीजिए, चाहे प्रतियोगिता दर्पण लीजिए या फिर क्रॉनिकल लीजिए, जो आपको उपयुक्त लगता है, आपके लैंग्वेज जिसको अच्छा लगता है उपयुक्त कीजिए। और साइंस, लूसेंट का जो साइंस आता है, लूसेंट विज्ञान का एक साइंस आता है, उसको आप उसमें अध्ययन कीजिए।
जहाँ तक मुख्य परीक्षा की बात है, मुख्य परीक्षा में आपको लिखने में ये ध्यान रखना है कि आप शब्दों का चयन अच्छा करें। जैसे इंग्लिश मीडियम में क्या होता है कि इंग्लिश मीडियम वाले छात्र क्या करते हैं कि अच्छे अच्छे वर्ड का कलेक्शन होता है, क्योंकि उनको एक सिंगल वर्ड लिख करके अपना एक पूरे सेंटेंस का बातों को लिख देते हैं। इसी तरीके से आपको भी जब आप मुख्य परीक्षा लिखें तो आप फ्लो चार्ट एवं शब्दों का चयन अच्छा चयन करें। और ये सब तभी होगा जब आप बार बार लिखने का प्रयास करेंगे। संसाधनों पे ज़्यादा जितने भी मार्केट में मटेरियल आते हैं, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करनी है। प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए, प्रीवियस ईयर पेपर से आप ऑब्जर्व कीजिए कौन कौन से टॉपिक पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उस क्वेश्चन का संक्षिप्त नोट्स बनाइए, जिससे कि कोई डाटा हो या फिर कोई रिपोर्ट आया हो या फिर उसे प्रो कॉन्स क्या है, इसको आप देखते हुए बनाइए और सफलता मिल जाएगी। आपका मुख्य आप डीआई पेपर को डीआई पेपर को सही कीजिए। डीआई पेपर बहत्तर नंबर का सही करते हैं तो डीआई में आप सही बहत्तर नंबर करने के बाद आपको रिजल्ट आपका रैंक प्रदान करने में सहायक होता है। और ऑप्शनल ऑप्शनल में भी आप जो भी लेना चाहते हैं, जैसे कि अभी तो वर्तमान में जियोग्राफी को चल रहा है, मैथमेटिक्स चल रहा है और एल एच डब्ल्यू भी बहुत ज़्यादा लोग लेते हैं, तो जो भी आपको उपयुक्त लगता है आप उसे लीजिए। लेकिन मेरा कहना का यह है कि आप जब भी क्वेश्चन को फॉर्मेटिंग करें, लिखें, आंसर लिखें, आप उसको कम शब्दों में विषयांतर मत होइए। हिंदी माध्यम के छात्रों को यही बड़ी कमियां हैं कि वो विषयांतर होने लगते हैं, जिस कारण से वो अपने अच्छे मार्क्स लाने में असफल हो जाते हैं। आपको टू दी पॉइंट लिखना है, कोई भी कारण बताना है तो टू दी पॉइंट लिखना है। मैं एक एग्जांपल देना चाहता हूँ कि मान लिया जाए कि राज्यपाल के प्रति कोई कटाक्ष क्वेश्चन पूछा जाए तो आप विद्यार्थी क्या करते हैं कि राज्यपाल को जो शक्तियाँ होती हैं, शक्तियाँ का वर्णन करने लगते हैं। शक्तियों का वर्णन नहीं ज़्यादा कीजिए, सिर्फ उसका एक पॉइंट लिख दीजिए, न्यायिक शक्तियाँ, फिर आपका होगा विवेकाधिकार शक्तियाँ, कार्यपालिका शक्तियाँ, उसमें जो जो पॉइंट है उस पर पॉइंट दीजिए। और कुछ कोई ऐसा ऐसा इंसिडेंट है तो आप उसका वर्णन करके उसमें अपने क्वेश्चन को डिमांड के अनुसार से पूरा कीजिए। ये नहीं कि आपका कोई विवेकाधिकार शक्ति है तो पूरा विवेकाधिकार शक्ति आप भरने लगे आप, तो उससे क्या होता है कि आपका लैंग्वेज तो बढ़ जाता है, टाइम भी कंज्यूम हो जाता है, लेकिन ये जनरल साइंस का सब्जेक्ट है, ये ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं है कि आप उसमें पीएचडी करने बैठ चुके हैं। आपको टू दी पॉइंट लिखना वहाँ पे है, अड़तीस नंबर का है, यानी ढाई सौ शब्द में लिखना है तो टू दी पॉइंट लिखना है। सभी बातों को आपको समाहित भी करना है, कोई पॉइंट छूटे भी नहीं, ये भी ध्यान रखना है आपको है। तो आप इस बात को ध्यान रखिए कि ज़्यादा लंबा चौड़ा मत लिखिए, वन एंड हाफ पेज या दो पेज मैक्सिमम, दो पेज मैक्सिमम पे आप यानी कि दो पन्ना यानी कि एक सिंगल पेज आगे पीछे, अब इसका आधा पन्ना तक मैक्सिमम जाइए, उससे आगे मत बढ़िए। उससे कम में हो जा रहा है यानी दो पेज में हो जा रहा है तो अच्छा है, ढाई पेज मैक्सिमम होना चाहिए। तो उसके लिए आपको टू दी पॉइंट लिखना होगा। अगर टू दी पॉइंट नहीं लिखेंगे तो आपका आंसर जो है वो ज़्यादा पेज में चला जाएगा और मास्टर को थोड़ा सा अच्छा फील नहीं करते हैं। दूसरी बात यह है कि आप उसे फ्लो चार्ट बनाइए। कोई अगर आर्टिकल को ही दिखाना है तो आपको एक फ्लो चार्ट के माध्यम से सारा चीज़ दिखाइए। एक जगह आर्टिकल को फ्लो चार्ट बना दीजिए, शक्तियाँ कौन कौन सी थी, कहाँ से क्या था, राष्ट्रपति राज्यपाल की क्या क्या शक्तियाँ हैं, राज्यपाल की शक्तियाँ क्या क्या हैं, तो राष्ट्रपति के तुलनात्मक अध्ययन कर दीजिए। इस तरीके से थोड़ा सा जवाब दीजिए जिससे कि क्वेश्चन का एक क्वेश्चन को जो आप लिख रहे हैं, आंसर लिख रहे हैं, उसका वेटेज बढ़ जाए। और जहाँ तक बात है इंटरव्यू का, तो इंटरव्यू में आप किसी भी लैंग्वेज में दे सकते हैं। इंटरव्यू में आपको इतना अच्छा से ट्रीट किया जाता है, इतना अच्छा से आपको बात किया किया जाता है कि आपको ये नहीं लगेगा कि हम किसी बाहर अन्य लोगों से मिले हैं, बड़ा अधिकारी से बात करें हैं। वो सिंपल आपके लैंग्वेज में बात करेंगे। लेकिन यही है कि आपको जो जवाब देना है वो आपको सुव्यवस्थित कम शब्दों में अच्छा जवाब देना है आपको। जैसे मुझे इस इस बार इंटरव्यू में मुझे एट्टी मार्क्स मिले हैं, यह मेरा पहला अटैम्प्ट था, एट्टी मार्क्स मिले हैं। मैंने हमसे जितना भी क्वेश्चन पूछा गया, मैं उसको संक्षिप्त में शब्दों में मैं जवाब देने का प्रयास कर रहा था मैं, कि ऐसा नहीं किसी का लंबा चौड़ा जवाब देना। तो आपको ध्यान रखना इस बात को है। और ध्यान रखिए कि जितने भी आप तैयारी करते हैं तो आप उसको अच्छे ढंग से नोट्स बनाइए, नोट्स बना के आगे बढ़िए। अगर आपको कोई आपको समस्या होती है, हिंदी माध्यम छात्रों को बोलना चाहता हूँ, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है nine seven one seven double six three triple nine. आप मुझसे संपर्क कीजिए, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा। धन्यवाद।